देश में कोरोना का कहर जारी है। देश में अब तक 46 दिन का Lockdown पूरा हो चुका है। ऐसे में सबसे ज्यादा परेशानी उन लोगों के लिए है जो डेली वेजेस पर कमाते थे, जो गरीब मजदूर हैं, जो दिहाड़ी मजदूर हैं, जिनको एक पल की रोटी भी नसीब नहीं हो रही, वो इस Lockdown में बाहर नहीं निकल सकते। ऐसे में हम बात करते हैं नोएडा प्रदेश की, जहां नोएडा प्रदेश के जिला अध्यक्ष Manoj Gupta की पहल से और जिसमें महामंत्री डिंपल आनंद के सहयोग के चलते वहां पर मोदी किचन की शुरुआत की गई। Lockdown की जब देश में शुरुआत हुई, उसी समय से Manoj Gupta ने मोदी किचन की नोएडा में शुरुआत की और शुरुआत में वहां पर पाँच से छह हजार लोगों को खाना खिलाने की पहल को शुरू किया गया। इसमें Manoj Gupta का सहयोग बीजेपी युवा मोर्चा के सदस्य रामनिवास यादव, भव्य वैद्य, आशीष शर्मा, गौरव अरोड़ा, नमित वैद्य जैसे युवा कार्यकर्ता उनका संपूर्ण रूप से साथ दे रहे हैं। आज Lockdown के 46 दिन हो गए हैं। इन लोगों का सिर्फ एक ही उद्देश्य है कि कोई भी गरीब, कोई भी मजदूर भूखा न सोए। नोएडा के सेक्टर 35 के अग्रसेन भवन में गरीब मजदूरों के लिए डेली 30 से चालीस हजार पैकेट तैयार किए जाते हैं और गरीब मजदूरों को खाना मुहैया कराया जाता है। यहाँ पर एक कॉल सेंटर की भी सुविधा है, जिसमें कॉल आने पर लोगों को खाना उनके घरों तक बीजेपी के कार्यकर्ता पहुंचाते हैं। ये सहयोग बहुत सराहनीय है। मोदी किचन के नाम पर ये लोग गरीबों का पेट भर रहे हैं। ये सभी लोग आपसी सहयोग की बदौलत 30 से चालीस हजार पैकेट रोज बनवाते हैं। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह बीजेपी कार्यकर्ता गाड़ियों को हरी झंडी दिखाते हुए इन गाड़ियों को गरीबों के घर तक के लिए रवाना कर रहे हैं, ताकि कोई भी गरीब, कोई भी मजदूर भूखा न सोए। क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी ने भी अपने संबोधन में यही संदेश दिया था कि हर कार्यकर्ता, हर देश का नागरिक गरीबों का पेट भरे और गरीबों की जितनी संभव मदद की जा सकती है उतनी संभव मदद करे। धीरज कौशिक के साथ इंडिया लाइव ब्यूरो।